और गाज़ेबास से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसे सुनकर आपका कलेज़ा काम जाएगा घर में काम करने वाली मेड ने ऐसी घिनोनी हरकत को अंजाम दिया कि लोग अब अपने घर में मेड रखने से डर्धने लगे हैं वीडियो को धुंदला करने के लिए हमें मजबूर होना पड़ा है मजबूर इसलिए क्योंकि वीडियो में दिख रही इस महिला ने ऐसी हरकत की है कि हम आपको इसे दिखा नहीं सकते हैं लेकिन ये खबर इतनी जरूरी है कि हमें आपको बताना तो पड़ेगा ही कि आखिर इस धुंदली तस्वीर के पीछे इस महिला ने क्या किया है CCTV में कैद ये तस्वीर गाजयबाद की Crossing Republic Society के एक फ्लेट की है ये महिला इस घर में खाना बनाने का काम करती है लेकिन ये खाना कैसे बना रही थी उससे आप जानेंगे तो हैरान रह जाएंगे ये महिला पेशाब से आंटा गूत कर रोटी बना कर घर वालों को खिला रही थी दरसल इस फ्लेट में रहने वाले लोगों की तबियत पिछले कुछ दुनों से खराब चल रही थी घर के लोगों को शक हुआ ही कहीं मेड उनके खाने में कुछ गड़बर तो नहीं कर रही है सच्चाई का पता लगाने के लिए घर वालोंने किचन में छोटा कैमरा लगा दिया और जब कैमरे ने हकीकत रिकॉड की तो घर वालों के पैरों तले जमीन खिसक गई रीना नाम की ये मेड आटा गूतने से पहले एक बरतन में यूरिनेट करती हुई कैमरे में कैद हुई बाद में बरतन में जमा पेशाप को उसने आटे में मिला दिया और फिर उसी आटे से घर वालों के लिए रोटी बनाई हकीकत सामने आने पर घरवालों का गुस्सा सातवे अस्मान पर पहुँच गया वो इस वीडियो और मेड को ले कर सीधे पुलिस टेशन पहुँचे जिसके बाद पुलिस नारोपी मेड को गिरफतार कर लिया हरानी की बात यह है कि ये महिला पिछले कई सालों से इस घर में काम कर रही थी घर वाले भी भरोसा कर उसके हाथों से बना खाना खा रहे थे लेकिन उन्हें क्या पता था कि वो इस तरह से उन्हें खाने में गंदगी मिला कर खिला रही थी यूपी की सीएम योगिया दितनाथ ने इस तरह के मामले में पुलिस को सकती से निपटने को कहा है साथ ही योगी आधितनाथ ने अधिकारियों और मंत्रियों की मीटिंग में कहा तिखाने में इस तरह की गंदी चीजें मिलाने और गैर जमानती अपराद बनाया जाए और कानून में इस तरह की हरकत करने वालों के लिए जेल और जुर्मा ने दोनों का इंतिजाम किया जाए